नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी 22 फरवरी को डनलप मैदान में जनसभा करेंगे। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी सोमवार 22 फरवरी को एक बार फिर पश्चिम बंगाल के दौरे पर आ रहे हैं। बता दें 7 मार्च को ब्रिगेड में भी रैली करेंगे। यह पहला मौका होगा जब भाजपा अपने दम पर ब्रिगेड में रैली करेगी। बता दें पिछले एक महीने के अंदर प्रधानमंत्री का यहाँ तीसरा बंगाल दौरा है। जानकारी के अनुसार प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी सोमवार को असम से बंगाल आएंगे। सोमवार को असम से दोपहर एक बजकर बीस मिनट पर वह विशेष विमान से कोलकाता एयरपोर्ट पहुंचेंगे। मौसम विभाग के मुताबिक आज रांची में दोपहर बाद गर्जन और बारिश के साथ वज्रपात की संभावना है। बता दें मौसम विभाग का यह भी कहना है कि इससे शहर के न्यूनतम और अधिकतम तापमान में कोई खास बदलाव होने की संभावना नहीं है। रांची का अधिकतम तापमान 26 डिग्री सेल्सियस और न्यूनतम तापमान 14 डिग्री सेल्सियस के आसपास ही रहेगा। झारखंड में मिनी ग्रिड पॉलिसी लागू करने को लेकर जेरेडा की कोशिश। झारखंड के लोगों तक अक्षय ऊर्जा आसानी से पहुंचे, इसके लिए Jharkhand state policy for promotion of mini and micro grid 2021 का मसौदा राज्य के विभिन्न इलाकों में अक्षय ऊर्जा स्रोतों पर आधारित मिनी और माइक्रो ग्रिड के व्यापक विकास पर जोर देता है, ताकि बिजली की कमी से जूझ रहे इलाकों में विश्वसनीय बिजली आपूर्ति के साथ साथ संपूर्ण राज्य में सततशील विकास सुनिश्चित हो। खाने के लिए न हो लड़ाई, इसलिए तेरह बरस की उम्र में छोड़ा घर। दीपिका। गरीबी हिम्मत भी देती है, लालच भी बनाती है। हमारे पास भी पैसे नहीं थे, बस सपने देखते थे, आज भी देखती हूँ। घर में खाने के लिए पैसे न होने के कारण लड़ाई होती थी, इस कारण तेरह साल की उम्र में घर छोड़ दिया। यह बातें एक्सएलआरआई द्वारा ऑनलाइन आयोजित टेडेक्स कार्यक्रम में अंतर्राष्ट्रीय तीरंदाज पद्मश्री दीपिका ने कही। इस दौरान उनकी आंखें भर आई। उन्होंने कहा कि सपनों को पूरा करने के लिए घर से बाहर निकली। माता पिता को लोग कहते थे घर से बाहर मत भेजो, किसी लड़के के साथ भाग जाएगी। बिरसा हरित ग्राम योजना से मिला रोजगार। रोजगार सृजन के साथ साथ परिसंपत्ति सृजन की दोहरी मंशा के साथ मुख्यमंत्री Hemant Soren ने मनरेगा के अंतर्गत जिस बिरसा हरित ग्राम योजना का शुभारंभ किया था, वह अब फलीभूत होने लगी है। बता दें इस योजना के माध्यम से आदिवासी, पिछड़ा वर्ग, लघु व सीमांत किसानों को मनरेगा के अंतर्गत न सिर्फ केवल सौ दिनों का रोजगार मिला है, बल्कि अस्थायी रूप से परिसंपत्ति सृजन भी हुआ है, जो ग्रामीणों की लंबे समय तक आमदनी का साधन बनेगा।
फुटपाथ दुकानदारों के लिए हीरापुर में चौवन करोड़ का वेडिंग जोन। फुटपाथ दुकानदारों के लिए राहत भरी खबर है। बता दें, अब इन्हें हर समय अतिक्रमण हटाने का डर नहीं सताएगा। नगर निगम हीरापुर में वेडिंग जोन बनाने जा रहा है। नगर आयुक्त सत्येंद्र कुमार ने बताया कि हीरापुर हटिया में वेडिंग जोन बनाया जाएगा। जमीन की कुछ समस्या थी, इसे दूर कर लिया गया है। पंचायती राज संस्थाओं में नियुक्त होंगे 526 कनीय अभियंता, आठ सौ उनहत्तर लेखा लिपिक। पंचायती राज संस्थाओं के ठीक से संचालन के लिए 526 कनीय अभियंताओं और आठ सौ उनहत्तर लेखा लिपिकों की नियुक्ति होगी। इनकी नियुक्ति अनुबंध पर की जाएगी। बता दें, हर प्रखंड में दो दो कनीय अभियंताओं की नियुक्ति होगी। इसी तरह हर पाँच पंचायत पर एक लेखा लिपिक सह कंप्यूटर ऑपरेटर की तैनाती की जाएगी। पंद्रहवें वित्त आयोग के तहत मिली राशि से इसका प्रावधान किया जाएगा। पंचायती राज निदेशालय ने इसकी अधिसूचना जारी कर दी है। राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद को बड़ा झटका लगा है। बता दें, उन्हें अभी जेल में ही रहना होगा। शुक्रवार को झारखंड हाई कोर्ट ने दुमका कोषागार से अवैध निकासी के मामले में जमानत देने से इनकार करते हुए जमानत याचिका खारिज कर दी है। बता दें, लालू प्रसाद ने आधी सजा काट लेने का दावा करते हुए जमानत का आग्रह किया था, लेकिन सीबीआई ने इसका विरोध किया और लालू प्रसाद की आधी सजा कम होने में कम से कम दो माह शेष रहने की दलील दी। गिरिडीह में मंत्री के सामने ही भिड़े कांग्रेसी। गिरिडीह जिला कांग्रेस कार्यालय के शिलान्यास कार्यक्रम में प्रदेश अध्यक्ष व मंत्री रामेश्वर उरांव के सामने ही कांग्रेस कार्यकर्ता आपस में भिड़ गए और जमकर हंगामा किया। बता दें, शिलान्यास कार्यालय के मंच पर कांग्रेस नगर अध्यक्ष महमूद अली खान की कुर्सी नहीं लगने व शिलापट पर पूर्व सांसद तिलकधारी सिंह का नाम नहीं रहने के कारण कांग्रेस कार्यकर्ताओं ने कार्यक्रम में जमकर बवाल किया। झारखंड में इक्यावन नए संक्रमित की पुष्टि हुई है, जो रांची से 28, पूर्वी सिंहभूम 17, धनबाद एक, बोकारो एक, देवघर एक, लातेहार एक, लोहरदगा एक, दुमका से एक मिले हैं। झारखंड में कुल संक्रमितों की संख्या एक लाख उन्नीस हज़ार पाँच सौ अट्ठाईस है। वहीं एक लाख सत्रह हज़ार नौ सौ सतहत्तर लोग स्वस्थ हुए और एक हज़ार चौरासी की मृत्यु हो गई। झारखंड में कुल एक्टिव केस चार सौ सड़सठ है। भारत में तेरह हज़ार पाँच सौ उन्नीस नए संक्रमित की पुष्टि हुई है। भारत में कुल मौत की संख्या एक लाख छप्पन हज़ार दो सौ चालीस है। वहीं भारत में एक्टिव केस की संख्या एक लाख चालीस हज़ार छियासठ है।
किसान सिर्फ भाजपा नेताओं की बात पर विश्वास नहीं कर सकते, रामेश्वर उरांव। केंद्र सरकार के तीन नए कृषि कानून के विरोध में प्रदेश कांग्रेस की ओर से 20 फरवरी को हजारीबाग के मटवारी गांधी मैदान में आयोजित होने वाली राज्य स्तरीय रैली की सभी आवश्यक तैयारी पूरी कर ली गई है। बता दें, रैली को सफल बनाने को लेकर शुक्रवार को पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष सह वित्त मंत्री रामेश्वर उरांव और कार्यक्रम संयोजक कृषि मंत्री बादल पत्रलेख ने गिरिडीह, रामगढ़ और चतरा जिले में जनसंपर्क अभियान और छोटी बड़ी सभाओं में हिस्सा लिया।
निशिकांत दुबे ने जिला विकास समन्वय एवं निगरानी समिति की बैठक की। गोड्डा सांसद निशिकांत दुबे की अध्यक्षता में शुक्रवार को जिला विकास समन्वय एवं निगरानी समिति की ऑनलाइन प्लेटफॉर्म के माध्यम से समीक्षात्मक बैठक आयोजित की गई। इसमें जिला में संचालित केंद्र और राज्य सरकार की योजनाओं की समीक्षा करते हुए पूर्व की बैठक में आए मामले पर की गई कार्रवाई की भी समीक्षा की गई। राज्य के लोगों की इनकम में बढ़ोतरी करना हमारी सरकार की प्राथमिकता, मुख्यमंत्री। मुख्यमंत्री Hemant Soren ने कहा कि राज्य में मनरेगा योजना के प्रभावी संचालन के लिए कार्यशैली में बदलाव लाए। प्रत्येक वर्ष निर्धारित समय पर झारखंड राज्य रोजगार गारंटी परिषद की बैठक आयोजित हो, यह सुनिश्चित करें। मनरेगा के तहत रोजगार सृजन के लिए कई महत्वाकांक्षी योजनाएँ चलाई जा रही है। इन योजनाओं से लाभुकों के जीवन स्तर पर क्या बदलाव हो रहा है, इसका आकलन करें। सभी योजनाओं की नियमित समीक्षा हो। योजनाओं को शत प्रतिशत धरातल पर उतारा जाए।
पुलिस को बड़ी क्षति पहुँचाने की कोशिश नाकाम। झारखंड के पश्चिमी सिंहभूम में नक्सली कमांडर अनमोल दा के दस्ते के गिरफ्तार सदस्य जयमन अर्की की निशानदेही पर पुलिस ने गोइलकेरा के वन ग्राम केदाबुरु के पास कच्ची सड़क में पाँच पाँच किलो के इक्कीस आईडी बरामद किए। बता दें, नक्सलियों ने पुलिस को नुकसान पहुँचाने के लिए आईडी को प्लांट किया था। पुलिस को सर्च ऑपरेशन में ये सफलता मिली है। पुलिस कस्टडी में इलाजरत होमगार्ड जवान की मौत। पुलिस कस्टडी में देवघर सदर हॉस्पिटल में इलाजरत मोहनपुर थाना क्षेत्र के लेटवावरण गाँव निवासी होमगार्ड जवान शालीग्राम यादव की मौत शुक्रवार की सुबह हो गई। बता दें, शालीग्राम पुलिस अधीक्षक कार्यालय में कार्यरत थे। घटना के बाद मृतक के परिजनों ने पुलिस पर हिरासत में लेकर प्रताड़ित किए जाने का आरोप लगाते हुए सदर हॉस्पिटल में जमकर हंगामा किया। इसके बाद एसआई यशवंत सिंह को तत्काल प्रभाव से निलंबित कर दिया गया है। वहीं डीआईजी ने मामले की हाई लेवल जाँच के लिए एसआईटी का गठन कर दिया है। 21 फरवरी को निकलेगी श्री राम जानकी शोभा यात्रा। श्री राम जानकी शोभा यात्रा समिति सेल सिटी की ओर से श्री राम जन्मभूमि तीर्थ क्षेत्र अयोध्या में मंदिर निर्माण के लिए जनसंपर्क एवं निधि संग्रह अभियान को ध्यान में रख 21 फरवरी रविवार को संध्या चार बजे सेल सिटी प्रांगण स्थित पुराने मंदिर में पूजा अर्चना के साथ शोभा यात्रा का आयोजन किया जा रहा है। बता दें, इस शोभा यात्रा का मुख्य आकर्षण सेल सिटी के नन्हे मुन्ने बच्चे होंगे। समीर उरांव से मिले केंद्रीय सरना समिति के अध्यक्ष। केंद्रीय सरना समिति के अध्यक्ष बबलू मुंडा ने जनजातीय समाज की सेवा के लिए पहल की है। बबलू मुंडा ने भाजपा के राज्यसभा सदस्य राष्ट्रीय अध्यक्ष समीर उरांव से मुलाकात कर दो एंबुलेंस और एक अंतिम शव यात्रा वाहन उपलब्ध कराने के लिए मांग पत्र सौंपा है।
उन्होंने समीर उरांव को बताया कि आदिवासी समुदाय के लोग आर्थिक रूप से सभी सक्षम नहीं हैं। घटना दुर्घटना के समय एंबुलेंस वाहन उपलब्ध नहीं होने के कारण समुचित इलाज के अभाव कई लोग दम तोड़ देते हैं। मार्च में चार दिन लगातार बंद रहेंगे बैंक। अगले महीने मार्च में चार दिन लगातार बैंक बंद रहेंगे। बता दें, बैंकों के निजीकरण के विरोध में 15 व 16 मार्च को हड़ताल के कारण दो दिन बैंकों में ताला लटका रहेगा। वहीं महीने के दूसरे शनिवार के कारण तेरह व अगले चौदह को रविवार की छुट्टी रहेगी। ऐसे में अगर आप इस महीने बैंक जाने का प्लान कर रहे हैं तो इस तारीख से पहले अपना काम निपटा ले। ईएसआईसी लाभार्थी अब प्राइवेट अस्पतालों में करा सकेंगे इलाज। केंद्र सरकार ने कर्मचारी राज्य बीमा निगम के लाभार्थियों को बड़ी राहत दी है। बता दें, लाभार्थी के आवास से अगर कर्मचारी राज्य बीमा निगम अस्पताल या औषधालय 10 किलोमीटर से दूर हो तो लाभार्थी किसी भी कर्मचारी राज्य बीमा निगम के नज़दीकी पैनलबद्ध अस्पतालों से चिकित्सा देखभाल की सुविधा ले सकते हैं। केंद्र सरकार के इस फैसले से राज्य में लाखों लोगों को फायदा मिलेगा। मां भद्रकाली के दर्शन को पहुँचे रघुवर दास। पूर्व मुख्यमंत्री व भाजपा के राष्ट्रीय उपाध्यक्ष रघुवर दास शुक्रवार को ऐतिहासिक मां भद्रकाली मंदिर में पूजा अर्चना के लिए इटखोरी पहुँचे। बता दें, इटखोरी आगमन पर भाजपा कार्यकर्ताओं ने ढोल नगाड़े के साथ पार्टी के राष्ट्रीय उपाध्यक्ष का स्वागत किया। कार्यकर्ताओं के उत्साह को देखते हुए पार्टी के राष्ट्रीय उपाध्यक्ष भी उत्साहित नजर आए। मंदिर परिसर में पहुंचकर पूर्व सीएम ने स्थानीय सांसद सुनील कुमार सिन्हा तथा सिमरिया के विधायक किशुन कुमार दास के साथ पूरे विधि विधान पूर्वक मां भद्रकाली की पूजा की। ट्रांसपोर्ट एसोसिएशन ने किया भाड़ा बढ़ाने का ऐलान। डीजल के कीमतों में बढ़ोतरी के बाद रांची गुड्स ट्रांसपोर्ट एसोसिएशन ने माल ढुलाई का भाड़ा बढ़ाने का ऐलान किया है। बता दें, रांची गुड्स ट्रांसपोर्ट एसोसिएशन के अध्यक्ष एसबी सिंह ने बताया कि जल्द ही भाड़ा बढ़ाया जाएगा और इसकी सूची जारी की जाएगी। सेवा भारती 21 को कृषि मेला का करेगी आयोजन। सेवा भारती की ओर से रविवार 21 फरवरी को जोन्हा के सेवा धाम में किसान मेला का आयोजन किया जा रहा है। बता दें, गुरुवार को मेला और आयोजन की अनुमति मिल गई है। इस मेले में 24 गांवों के किसान शामिल होंगे और ये अपने कृषि उत्पादों की प्रदर्शनी लगाएँगे। साथ ही किसान संगोष्ठी, चिकित्सा शिविर और स्कूली बच्चों के बीच दौड़ प्रतियोगिता का आयोजन होगा। जामताड़ा में 2024 तक एक लाख तिरपन हजार घरों में पहुंचेगा नल से जल। जल ही जीवन के तहत 2024 तक जामताड़ा के सभी ग्रामीण परिवारों को नल से जलापूर्ति करना ही उद्देश्य है। बता दें, जल जीवन मिशन का उद्देश्य ही समुदाय द्वारा समुदाय के लिए समुदाय तक पाइपलाइन के माध्यम से शुद्ध पेयजल उपलब्ध कराना है।
रामगढ़ जिले में कोयला तस्करों पर नकेल कसने की तैयारी। रामगढ़ जिले में कोयला तस्करों और अपराधियों पर नकेल कसने की तैयारी है। बता दें, अवैध कारोबार में अगर पुलिस पदाधिकारी की संलिप्तता पाई जाएगी तो उन्हें भी जेल भेजा जाएगा। यह बात शुक्रवार को पुलिस लाइन में एसपी प्रभात कुमार ने कही। एसपी प्रभात कुमार ने पुलिस लाइन में एक नए सैलून का उद्घाटन किया। इसके बाद उनके द्वारा पैंथर टीम, पेट्रोलिंग टीम और हाईवे पेट्रोलिंग पर ड्यूटी करने वाले पदाधिकारियों के कार्यों की समीक्षा भी की गई। सिमडेगा में हॉकी प्रतियोगिता। झारखंड के सिमडेगा जिला को पहली बार राष्ट्रीय स्तर के हॉकी प्रतियोगिता के आयोजन का मौका मिला है। बता दें, सिमडेगा को हॉकी की नर्सरी कहा जाता है। इसी को देखते हुए हॉकी इंडिया ने सिमडेगा जिले को ये मौका दिया है। जिले में पहली बार भारतीय सब जूनियर महिला हॉकी प्रतियोगिता का आयोजन 10 मार्च से होगा। इसमें 27 राज्यों की टीम भाग लेंगी।
यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूले। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.